नमस्ते दोस्तों, मैं doctor Chetan Gupta AYUSHMAT speciality predictive homeopathy clinic में आपका स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में हम बात करेंगे अस्थमा यानी कि दमा से रिलेटेड समस्या के बारे में और जानेंगे कि ये किस तरह से आपकी दिनचर्या को प्रभावित करती है और होम्योपैथी में ऐसी कौन सी दवाई है जो अस्थमा को जड़ से ठीक करने में आपकी मदद करेगी। तो शुरू करते हैं दोस्तों और जानते हैं अस्थमा के बारे में डिटेल में। अस्थमा हमारे श्वास मार्ग में होने वाला अवरुद्ध है। यह श्वास नली में संकुचन एवं सूजन होने की वजह से हो सकता है, जिसकी वजह से श्वास लेने में कठिनाई, सीने में जकड़न, सांस फूलना, इस तरह की गंभीर समस्या देखी जा सकती है। दोस्तों, अस्थमा की समस्या हमारे देश में गंभीर रूप लेती जा रही है। हमारे देश में हर वर्ष अस्थमा के एक करोड़ से भी ज़्यादा मरीज शिकार हो रहे हैं। अस्थमा होने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि कई बार अस्थमा की समस्या अनुवांशिक रूप से भी देखी जा सकती है। जैसे कि अगर किसी भी व्यक्ति को अस्थमा की समस्या है तो यह संभावित है कि उनके माता-पिता को भी इस प्रकार की समस्या रही होगी। यह अनुवांशिक माता-पिता से बच्चों में ट्रांसफ़र होती है और इस प्रकार की समस्या गंभीर होती जाती है। तो कई बार वायुमंडल में फैला हुआ प्रदूषण इस समस्या को गंभीर रूप देता रहता है। जैसे कि धुएं के कारण भी अस्थमा का प्रॉब्लम हो सकता है। तेज चलने की वजह से भी यह समस्या हो सकती है। कई बार कोहरे में निकलने की वजह से भी यह समस्या हो सकती है। मौसम में बदलाव और श्वास मार्ग में कहीं ना कहीं इन्फेक्शन होता है, वह भी एक अस्थमा का कारण हो सकता है। अस्थमा की वजह से कुछ गंभीर लक्षण हमें देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि सांस का फूलना, सांस लेने में तकलीफ होना, कोहरे में जाने से एलर्जी होना, अत्यधिक थकान का महसूस करना। अब बात करते हैं कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में जो अस्थमा की समस्या को ठीक करने में हमारी मदद करेगी। तो शुरू करते हैं, ऐसे कौन से घरेलू नुस्खे हैं जो अस्थमा की समस्या को ठीक करने में हमारे मदद करेगी। सबसे पहला नुस्खा है लहसुन। लहसुन की कली को अगर आप रात में दूध के साथ उबाल कर इसका सेवन करते हैं तो यह भी आपकी अस्थमा की समस्या को ठीक करने में आपकी मदद कर सकती है। दूसरा नुस्खा है अंजीर। अगर अंजीर को आप पानी में भिगोकर रात में रखते हैं और सुबह अंजीर को खाते हैं तो यह भी अस्थमा की समस्या को ठीक करने में आपकी मदद कर सकती है। अब तीसरा नुस्खा, अगर मेथी के दाने को अगर रात में आप भिगो के रखते हैं और उसी मेथी के दाने का आप सेवन करते हैं तो यह भी आपकी अस्थमा को समस्या को ठीक करने में आपकी मदद कर सकती है। दोस्तों, अब बात करते हैं कुछ होम्योपैथी मेडिसिन्स की जो अस्थमा की समस्या को जड़ से ठीक करने में मदद करेगी। तो ऐसी कौन सी दवाई है जो आपकी अस्थमा की समस्या को जड़ से ठीक करने में मदद कर सकती है, तो शुरू करते हैं। सबसे पहली मेडिसिन है ब्लाटा।
ब्लाटा मदर टिंचर अगर आप 15 बूंद सुबह 15 बूंद शाम को पीते हैं आधे कप पानी के साथ, तो यह आपकी अस्थमा की समस्या में जैसे कि सांस का फूलना, सांस लेने में तकलीफ होना, इस प्रकार की समस्या को ठीक करने में आपकी मदद करेगी। और दूसरी दवाई है दोस्तों एंटियम टार्ट 200 पोटेंसी में। अगर यह दवाई आप दो ड्रॉप सुबह दो ड्रॉप शाम को अगर टंग डोज भी लेते हैं और आपको बलगम की भी समस्या होती है और उसके साथ आपको श्वास लेने में तकलीफ होती है, तो यह समस्या को यह दवाई जड़ से ठीक करने में आपकी मदद करेगी। दोस्तों अब तीसरी दवाई की बात करते हैं। तीसरी दवाई है स्पोंजिया टोस्टा 200 पोटेंसी में। अगर आपको श्वास लेने में समस्या के साथ साथ खांसी की भी समस्या है तो आप स्पोंजिया टोस्टा 200 पोटेंसी में दो ड्रॉप सुबह दो ड्रॉप शाम को टंग डोज भी लेते हैं तो यह आपके खांसी के साथ साथ श्वास लेने की समस्या को भी पूरी तरीके से ठीक कर देगी। तो यही थी दोस्तों हमारी तीनों दवाई जो अस्थमा की अलग अलग समस्या में आपकी मदद करेगी। अगर ये तीनों दवाई आप एक महीने तक कंटिन्यू लेते हैं तो आपकी अस्थमा की समस्या जड़ से ठीक हो जाएगी। तो यही था दोस्तों आज का हमारा डिस्कशन अस्थमा के ऊपर। मैं doctor Chetan Gupta, director of AYUSHMAT speciality predictive homeopathy clinic Indore, आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।